स्टूडेंट्स तो आज देखते हैं आपके व्याकरण बुक का सबसे पहला चैप्टर, भाषा, बोली, लिपि और व्याकरण। तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि भाषा किसे कहते हैं और या भाषा क्या है। तो हम एक समाज में रहते हैं। समाज में रहते हुए हमें एक दूसरे से बात करना है, एक दूसरे के भावों को समझना है, विचारों को समझना है, अपने विचारों को एक दूसरे तक पहुंचाना है। तो उसके लिए हमें एक माध्यम की ज़रूरत होगी और वो माध्यम क्या है? वह माध्यम है भाषा। ऐसा तो है नहीं कि समाज में रहते हुए या समाज को अगर हम छोड़ भी दें तो एक परिवार में रहते हुए हम एकदम चुपचाप रहें, किसी से कुछ ना बोले। हमें जब एक परिवार में है माता पिता भाई बहन और भी बहुत लोग हैं तो लोग एक दूसरे से बात करते हैं। तो बात करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है? वो होती है भाषा की ज़रूरत। जैसे यहाँ अगर हम पढ़े तो व्यक्ति समाज में रहता है और समाज अनेक लोगों का समूह कहलाता है। बिना एक दूसरे की मदद और सहयोग के जीवन कठिन हो जाता है। ये बात तो सही है, हम अगर समाज में हैं और हम एक दूसरे की मदद ना करें या एक दूसरे से मदद ना ले तो हमारा जीवन बहुत कठिन हो जाता है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम अकेले कोई कार्य नहीं कर पाते हैं, किसी ना किसी की हमें सहायता की ज़रूरत पड़ती ही है। जैसे आपको अभी मेरी सहायता की ज़रूरत है कि मैं आपको ये पाठ समझा रही हूँ, मुझे आपकी ज़रूरत है कि आप मेरे समझाए हुए पाठ को पढ़ो, तो हम दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। अपने समाज में रहते हुए मन के भावों और बात आदि को एक दूसरे से कहने और समझे, समझने समझाने के लिए जिस माध्यम की आवश्यकता पड़ती है उसे भाषा कहा जाता है। और हम लोग जब अपने भावों को एक दूसरे या मन की बातों को एक दूसरे तक पहुँचाने के लिए जिस या जो साधन का प्रयोग करते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? भाषा। पहले जब सृष्टि जब बनी थी, मतलब जब दुनिया प्रारंभ हुई थी, उस वक्त जो आदि मानव थे वो भाषा के बारे में जानते नहीं थे या उनको पता नहीं था कि भाषा क्या है या उस वक्त भाषा थी नहीं, तो वो लोग आ, मतलब एक दूसरे तक अपनी बात पहुँचाने के लिए संकेत दिया करते थे। जैसे कि अगर उनको कुछ चाहिए, हर सामान के लिए अलग-अलग संकेत हुआ करता था। वही जाकर आगे चलकर संकेतिक भाषा से लेकर वो एक हम आज जो हम लोग भाषा यूज करते हैं उसमें वो बदल गया। जैसे सृष्टि के आरंभ में जब भाषा नहीं थी तब आदि मानव ने एक दूसरे तक अपने विचार प्रेषित करने के लिए कुछ ध्वनि संकेत बना लिए थे। अलग-अलग वस्तुओं के लिए अलग-अलग ध्वनि संकेत।
मानव के विकास के साथ साथ ये ध्वनि संकेत भी विकसित रूप लेते गए, आगे चलकर इन्हीं से भाषा बनी। तो आगे चलकर मैंने जो बताया कि इन्हीं से फिर भाषा बनी। अब यहाँ पर एक हमें जो चित्र दिख रहा है, आप लोगों को दिख रहा होगा, तो यहाँ ये चित्र में क्या है कि एक लड़का है, बच्चा है जो कि बीमार पड़ा हुआ है और एक डॉक्टर हैं जो उसकी देखभाल कर रही है, उसकी आ, मतलब ट्रीटमेंट कर रही हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, लड़का कह रहा है डॉक्टर से, मेरा बुखार नहीं उतर रहा है। डॉक्टर ने कहा, जो दवाई दी थी वह खाई? लड़का ने कहा, बस दो गोली खाई थी। डॉक्टर ने कहा, गोली नहीं खाओगे तो ठीक कैसे होगे? दवाई बदल दी है, इसे सुबह शाम खाओ। तो यह क्या है? यह चित्र देख के हमें क्या समझ में आ रहा है कि दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं, लेकिन बात करते हुए किस चीज का प्रयोग हो रहा है, किस साधन का प्रयोग हो रहा है, वह है भाषा। तो यहाँ पर भाषा का प्रयोग किया जा रहा है। अगर भाषा नहीं होती तो दोनों को एक दूसरे के बातों को समझने में बहुत कठिनाई होती। अब यहाँ नीचे देखिए, भाषा की मूल में ध्वनि मतलब साउंड होती है। इसका उच्चारण नाक और मुख के माध्यम से प्रोनाउंसिएशन मतलब उच्चारण किया जाता है। ध्वनि हमारे मुख से निकलती है और इन ध्वनि ध्वनियों का लिखित रूप ही वर्ण कहलाता है। वर्ण मतलब क्या होता है? जैसे आ आ, ई ई या क, ख, ग, घ, ठीक है? तो ये सारे वर्ण हैं आपके। तो जब हम मुँह से कोई ऐसे ध्वनि निकालते हैं तो वो एक वर्ण का रूप ले लेता है। जब इन ध्वनियों को आपस में आपस में व्यवस्थित क्रम में जोड़ दिया जाता है, तब इनसे एक निश्चित अर्थ की प्राप्ति होती है और यह शब्द का रूप लेती है। जैसे अगर मैं मुँह से आवाजें निकालूं श, ब, द, तो ये क्या हो जा रहा है, ये मिलकर एक वर्ड बन रहा है जिसको जो शब्द कहला रहा है। जैसे अगर मैं बोलूं आ, म, तो ये क्या हो रहा है, आम क्या बन रहा है। तो ये एक जब हम लोग इन वर्णों को जोड़ दे रहे हैं तो ये वर्ण जुड़कर क्या बन जा रहे हैं, एक शब्द बन जा रहे हैं आम। अब इसमें बहुत सारे ऐसे चीज हैं जो हम लोग बाद में पढ़ेंगे आ, कि किस ध्वनि के लिए हमें मुख से आवाजें निकालनी है या किस ध्वनि किस वर्ण के लिए हमें दूसरों दूसरे वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है और किस वर्ण के लिए हमें दूसरों वर्णों की सहायता नहीं लेनी पड़ती है। तो जब हम ये आगे पढ़ेंगे स्वर वर्ण या व्यंजन वर्ण में तो हमें पता चलेगा।
अभी यहाँ देखते हैं और ये शब्द का रूप ले लेते हैं। इन्हीं शब्दों के सार्थक मेल से अर्थयुक्त वाक्य बनते हैं, जिसका उच्चारण मनुष्य अपने भावों की अभिव्यक्ति मतलब एक्सप्रेशन के लिए करता है। अब यहाँ पे एक आपका वो है डेफिनेशन दिया गया है, ठीक है कि भाषा क्या है। जिस माध्यम से मनुष्य अपने भावों और विचारों को प्रकट करता है और दूसरों के विचारों को समझता है, उसे भाषा कहते हैं। तो अगर क्वेश्चन आपका ऐसा आए, प्रश्न ऐसा आए कि भाषा किसे कहते हैं तो आप ये वाला जो है लिखा हुआ बॉक्स में इसको आप लिखेंगे। अब यहाँ पर देखते हैं भाषा प्रयोग के प्रकार, ठीक है? तो भाषा को प्रयोग करने के लिए मुख्यतः दो प्रकार है। सबसे पहला है बोलकर मतलब मौखिक रूप, ठीक है? और दूसरा है लिखकर मतलब लिखित रूप, बोलकर या लिखकर। तो जब हम लोग अपने विचारों को बोलकर प्रकट करते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, वो मौखिक हो जाते हैं मतलब मौखिक रूप। जब हम बोलकर अपने भाव और विचार प्रकट करते हैं तो एक दूस, तो दूसरे उसे सुनकर समझते हैं। यही भाषा का मौखिक प्रयोग है। व्यक्ति अपने संपूर्ण जीवन में, यहाँ आपका कितना है, 98 प्रतिशत, ठीक है, भाषा का प्रयोग बोलकर ही करता है और जो साक्षर नहीं है वहाँ यह संख्या शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट मतलब सौ परसेंट, ठीक है, हो जाती है। भाषा देना, फोन पर बात भाषण देना, फोन पर बात करना, रेडियो सुनना आदि मौखिक है। जैसे कि जब हम लोग हम लोग बात करें अगर मौखिक भाषा क्या है, तो मौखिक भाषा में जैसे आप अपने दोस्तों से फ़ोन पर बात करते हैं या आप अपने रिश्तेदारों से फ़ोन पर बात करते हैं, तो वह एक मौखिक भाषा हुई, क्योंकि आप उसमें कुछ भी लिख नहीं रहे हैं, ठीक है। जब आपके दोस्त घर पर आते हैं तो आप लोग उनसे जो बात करते हैं वो एक मौखिक रूप होता है, जो आप लोग बोलकर एक दूसरे के विचारों को समझते हैं। बोलकर और मौखिक में क्या क्या चीजें, दो चीजें विशेष होती हैं, एक होता है बोलकर और सुनकर। मतलब बोलकर और सुनकर, अब मौखिक में कैसे होगा, जैसे मैं आपको अभी बोल रही हूँ तो आप सुन रहे हो, या एक मौखिक भाषा हो गया, ठीक है। बोलकर और सुनकर विचारों के आदान प्रदान को मौखिक भाषा कहते हैं।
अब यहाँ पर आ, लिखित भाषा को देख लेते हैं। तो लिखित भाषा क्या होती है? जब हम लोग लिखकर अपने विचारों को प्रकट करते हैं तो उसे हम लोग लिखित भाषा कहते हैं। जैसे कि अगर आप किसी अपने दोस्तों को मैसेज पे आप जो चैट करते हैं, ठीक है, या अपने किसी दोस्तों को मैसेज भेजते हैं, या अपने किसी दोस्त को आप पत्र भेजते हैं, या अपने किसी दोस्त को आप मेल भेजते हैं, या किसी को भी आप पत्र लिखे, मेल भेजे या कुछ भी करें तो वह एक लिखित भाषा का रूप है, ठीक है। लिख, और इसमें हम लोग क्या है, जब जैसे कि हम लोग मौखिक में सुन, बोल रहे थे अभी कि जब हम किसी को बोलेंगे तो वो सुनेगा, लेकिन लिखित में क्या होगा, जब हम किसी को लिख कर देंगे तो वो क्या करेगा, पढ़ेगा। तो लिखित में क्या होता है, लिखकर और पढ़कर विचारों के आदान प्रदान को लिखित भाषा कहते हैं। तो ये आपके दो भाषाएँ हैं। आपका ऐसा कुछ आएगा कि भाषा किसे कहते हैं, आपको ये पढ़ना है, और भाषा कितने प्रकार के होते हैं, तो भाषा दो प्रकार के होते हैं, एक होता है मौखिक भाषा रूप और एक होता है लिखित रूप, ठीक है। तो ये आपके दो चीज हुए। अब यहाँ पे आज ये चैप्टर थोड़ा आपका बड़ा है तो फिर भी एक देख लेते हैं यहाँ पर। भाषा के विविध रूप, भाषा के विविध रूप में वह सबसे पहला है व्यवहारिक और संपर्क भाषा। व्यवहारिक मतलब जैसे आप इसमें एक सिंपल सा चीज समझ सकते हैं कि जब जैसे हम लोग सिनेमा हॉल जाते हैं तो उसमें हमारे अकॉर्डिंग वो लोग लैंग्वेज हमें बताते हैं कि हमें हमारे हिसाब से कि हमें जो लैंग्वेज पसंद है उस लैंग्वेज में हम उस मूवी को देख सकते हैं। या आपके बहुत सारे मोबाइल में या आपके लैपी में, लैपटॉप में ये फीचर्स होते हैं कि आप जिस हिसाब से चाहो आप उस हिसाब से अपने भाषा को बदल सकते हैं, ठीक है। तो वो होता है आपका व्यवहारिक या संपर्क वाली भाषा, ठीक है। या जैसे कि आप लोग, आप जैसे आप बंगाल में रह रहे हैं तो आप जो न्यूज़पेपर लेंगे वो आप अपने, अगर आप बंगाली हैं तो आप बंगाली न्यूज़पेपर लेंगे। अगर आप नॉन बंगाली हैं, आप बंगाली नहीं हैं, तो आप क्या करेंगे, आपकी जो भाषा होगी हिंदी है अगर, तो आप हिंदी में लेंगे। अगर आपको इंग्लिश ज़्यादा अच्छा लग रहा है पढ़ना तो आप इंग्लिश में लेंगे न्यूज़पेपर। तो ये आपका किसमें आ जाएगा, व्यवहारिक और व्यवहारिक या आपका संपर्क भाषा। अब मानक भाषा क्या होता है, तो मानक भाषा बहुत तरीके का होता है। जैसे इसके एग्जाम्पल अगर हम लोग देखें तो बहुत लोग हड्डियां ऐसे लिखता है, बहुत लोग हड्डियां ऐसे लिखता है, बहुत लोग चिन्ह ऐसे लिखते हैं, बहुत लोग चिन्ह ऐसे लिखते हैं, बहुत लोग दीजिए में लास्ट में य और ए की मात्रा लगाता है, बहुत लोग दीजिए में सिर्फ ए लिखता है। तो ये अलग-अलग लिखने की जो लिखने का जो तरीका है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, मानक हिंदी भाषा।
मातृभाषा किसे कहते हैं? तो मातृभाषा मतलब आ, ये तो हमें सुनने में ही पता चल रहा है कि मातृभाषा मतलब होता है माँ की भाषा, ठीक है। जब हम लोग जन्म लेते हैं तो हम जो अपनी माँ के द्वारा बोली गई भाषा को सुनते हैं उसे हम लोग मातृभाषा कहते हैं, ठीक है। जैसे अगर हम एक बंगाली परिवार में जन्म लिए हैं तो हमारी जो भाषा होगी या हम जो सबसे पहला भाषा सीखेंगे वो हमारी बंगाली लैंग्वेज ही सीखेंगे, बंगाली भाषा ही सीखेंगे। क्योंकि क्यों सीखेंगे? क्योंकि हम अपने घर पे सब लोगों को वही भाषा बोलते हुए सुन रहे हैं। हमारी माँ जो है वही भाषा। आप अगर बिहार में और आपका लैंग्वेज अगर भोजपुरी है तो आप अपने घर में सुनोगे कि लोग भोजपुरी में ही बात कर रहे हैं या आपकी आपकी मम्मी जो बात कर रही है वो उस लैंग्वेज में बात कर रही है। तो आपके अंदर सबसे पहला अगर कोई भाषा आएगा तो वो आपकी मातृभाषा आएगी। उसके बाद क्या है चौथा नंबर पे राज्य भाषा। राज्य भाषा मतलब ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है कि जैसे कि सरकारी कोई काम काज होते हैं, ठीक है, उसमें जिस भाषा का प्रयोग किया जाता है उसे राज्य भाषा कहते हैं। और ये देवनागरी जो है हिंदी, इसको राज्य भाषा बताया गया है। राष्ट्रभाषा किसे कहते हैं? राष्ट्रभाषा वह है जिसका प्रयोग राष्ट्र के अधिकांश लोग करते हैं, मतलब ज्यादातर लोग करते हैं, अर्थात एक ऐसी भाषा जो पूरे देश में मान्य हो, ठीक है। भारत के संदर्भ में अगर हम लोग देखें तो भारत के संदर्भ में देखा जाए तो हिंदी का प्रचलन उत्तर भारत से लेकर दक्षिण तक तथा पूर्व से पश्चिम तक पश्चिम तक है। निसंदेह यह कहा जा सकता है, मतलब कोई डाउट नहीं है जिस बात पे, उस पे ये कहा जा सकता है कि हिंदी ही भारत की राष्ट्रभाषा होनी चाहिए। तो ये आपका यहाँ तक आज हो गया। भाषा हमने आज क्या क्या पढ़ा, तो सबसे पहले भाषा किसे कहते हैं, भाषा के यहाँ पे वो है डेफिनेशन है। उसके बाद भाषा कितने प्रकार के होते हैं, तो भाषा दो प्रकार के होते हैं, मौखिक और लिखित भाषा। और फिर अगर आपके क्वेश्चन में आता है कि भाषा किसे कहते हैं और भाषा के कितने प्रकार है, तो आप ये लिखोगे भाषा किसे कहते हैं और भाषा के दो प्रकार है, कौन-कौन, तो मौखिक और लिखित, और ये उसको ऐसे डिफाइन करोगे लिखकर, और कुछ उदाहरण भी अपने से दे दोगे। और फिर हमने क्या पढ़ा, भाषा के विविध रूप, मतलब भाषा के कितने अनेक अनेक रूप हैं, तो भाषा के इतने पांच अनेक रूप हैं जो हमने पढ़ा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि बोली किसे कहते हैं। ये चैप्टर आपका थोड़ा बड़ा है तो शायद दो तीन दिन इस चैप्टर को खत्म होने में लग जाए। तो नेक्स्ट टाइम हम पढ़ेंगे कि बोली किसे कहते हैं। धन्यवाद।